एला फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो में चैनल गाइज आज का जो गेम का वीडियो बहुत ही स्पेशल बहुत ही खांसे मेरे लिए विकोज इसलिए नहीं तो अभी इसलिए में इसका वीडियो आप बना रही हूं तो गाइज उस गेम का नाम है सॉरी तो काफी इंट्रेस्टिंग है बहुत ही अच्छा गेम है जिसमें एज है 6 प्रस और जो प्लेयर है और 2-4 प्लेयर से बताना चाहूंगी कि इस पेशली उन लोगों के लिए गेम है जो लूडों केले करके पक चुके है थोड़ा सा क्लास क्या गेम से हड़कर उसी को मौडिफाय करते हुए सॉरी और मैं आपको बोटे हूं कि आपको गेम में कम से कम बहुत टाइम आपको सॉरी बोलना पड़ेगा आपके अपने लनको तो वही इस गेम का मज़ा है जिसका से नाम है सॉरी तो चली स्टाट करते हैं शौरी और हैं कि इस थरीके से रूल रहेगा इसका रूल भूट है कि यहां पर दीटेल हैं और कौन से रेकों किया भोलते हैं अब तो उसको अभी बोड को समझेंगे विलाड से रख देते हैं यहां पर आपको टोटल 45 कार्ण्स मिलते हैं कार्ण्स को ढगा है इस वह वाम बात में तो इसके सब से आपको जो आपको पॉन है वो मूव करना होता है चीक है और यहां पर आपको मिलते हैं यहां पर 12 पॉन्स मिलते हैं अलगला colors में आपको फोर colors मिलेंगे yellow, blue, green and red तो इस तरह से पॉन्स रहेंगे आपको पूरे जो फिर 3 पॉन्स वो यूज्ट करने आप चाहते हैं अगर आपके पास पर प्लाप आप उले के खेल सकते हो वहना में आपको सर्फ तीन पाउल लेना है यहां पर एक्ट्राइब 4 दिया हुआ है आप चाहते हैं तो 4 यह 3 से भी कहल सकते हो चलिए इसे बाहर ले लेगेए और तो आपको बीजित से बॉर्ट आपको के आपको जो पना कलर और चूज कर लेना है और यहाँ पर स्टाट पोईंक्त हो आप पर आपको अपना जो पाहीए वह रख देना है रेड़ करें राखना है आप चाहिए तो जिस सैंप वह इस बता है अप फोल्ट भी ले सकते हो तो मेरे जब से ज़्यादा इंटरस्टेंग के यह तो यह रग दी हम नहीं पॉण्स उनकी प्लेस पे आप हम थोड़े से बोड़ की बारे में एरी के बारे में जा रहेंगे किए कौन से एरी को क्या हम कहते हो किस तरह से चलना है तो आपका में मोटिव क्या रहेगा आपको पर पर पांट रखना है और जैन भी भी आप निकलोंगे वन हीर टूसी तो आपको पूरा इस तरह से घूम कर आना है पूरा एक राउंड लेकर आपको यह पर जाना है इसमें होम में जैबी जिसी का भी सबसे पहला तीन पॉंड उसके होम में पहुंच जाता है तो वह यह ग पर नहीं कर सकता है विकोज आपका सेफ्टी जोन ही यलो का तो यह यलो को होम रहेगा और नेक्स बहुत अच्छी बात क्या है कि जभी आप सेफ्टी जोन से इल्मा तभी एरो से यहां से अंदर आते हो यह पूरा एरिया जो है सेफ्टी जोन में तो कोई अधर पॉंड को पौर इन्टि नहीं यहां पर आपको काड़ेगा गया सी तो इसले इसको सेफ्टी जोन का आगए अंदर आप यहां पर सेफ्टी जोन को कोई निकाड़े रहा चीक है और जा इल्लो वाल इंजकल पर आते हो सपोस्वे यह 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 इसे ट्रायंगल पर आता है उसका नंबर तो शाइड करके यहां पर जा सकता है लेकिन आपको ध्यान रखना को कलर के साब से यहां पर तीन कलर यह लोग ग्रीन और तो इसी फिर तीन अब लूए नहीं दिया वह तो जो ब्लूप और वो स्लाइड नहीं कर सकता है तो जो यहां पर color mention ने तीन color सी वही पॉन अगर exactly ट्रेंगल पर आता है तो वह slide कर सकता है सब उसी किसी player को 5 का card आता है तो यह होता है 1,2,3,4,5 अगर exactly वह number आए तो वह player यहां से कड जाएगा और चला जाएगा start area में लेकिन अगर वह player यहां पर खड़ा है उस player को अगर यहां पर 7 आता है या फिर 8 आता है या 10 आता है जो उसको उसके उपर से jump मार कर जा रहा है तब वह उसकी जो pawn है वह नहीं कड़ेगा exactly same number आना चाहिए तभी उसका गोटी कड़ेगा यहां से चीके सपोज यह player को exactly जो red वाला player है उसका exactly आता है 2 1,2 अब जिस्ता से मैंने बता है कि यहां पर उसको triangle पर slide करना है और यहां पर red भी है तो जब यह player यहां से slide करते वह जाएगा यहां पर और यहां पर उसको रु यहां पर एक blue वाला पॉन खड़ा है अब उसको exactly जो red वाले को number आता है 2 1,2 अब red वाला यहां से slide कर सकता है slide में दो गोटी तो वह slide करते में जाएगा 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 और यहां पर दोनों गोटी हो जाएगी कट हो जाएगी और अपने अपने घर में पहुंच और और एक चीज़ हम लोग समझ देंगे board के बारे में ताकि आपको फी gameplay देखने के लिए इसी रहेगा इसले में आपको detail में बता रहे हो अगर आप का पॉन यहां पर है और आपको जाना है यहां पर home में तभी आप आपको home में जाना है तो exactly आपको सेम नंबर आना चाहि आपको home में जाने के लिए तो यहां पर है card here, card here means यह आपकी cards रहेंगे जिस्ता से मैंने आपको इंटर में बताए कि इसमें कोई dice नहीं है आपको card pick करना है, dice नहीं pick करना है तो आपको card को नहीं बहुत अच्छी तरी से shuffle करना है और उसको यहां पर रख देना card here में और ज card here आपको यहां पर discard करना है और card में जो भी number mention किया वाई यहां पर जो भी इसकी detail लिखी वे उसके इसाफ से आपको वो चीज फॉलो करना होगा जिसके बारे में हर एक card के बारे में हम लोग detail में समझेंगे तो I hope आपको इतना चीज दो समझ में आ गयोंगी board से related games के related आप I can discard करना है डिसकार में जो भी number लिखांगा आपको फॉलो करना है तो चलिए गाइस देखते हैं कि किस तरह से खेलते हैं sorry तो यहां पर सबसे पर आपको यहां से पिक करना है और discard area में दालना है तो मैंने पिक किया है आप लवली यहां पर आ गया one number one से क्या करेगा यहां पर blue वाला जो player है वो यहां से उसका turn था तो वो निकल गया बाहर one से बाहर निकल गया चीके अभी बारी है यहां पर yellow player की तो yellow वाले नहीं यहां पर card उठाया उसका आता यहां पर two number तो जिस तरह से मैंने बताया one या two दोनों से वो बाहर निकल सकते हैं तो यहां पर यह जो player है यह निकलेगा बाहर one और two आने पर आपको पॉन से बाहर निकल के आपको यहां पर आना अगर आपके card में two आया तो is that me यह नहीं होगा कि आप one two चलेंगे आपको तभी भी यहीं पर आना होगा ठीकित अपने आपकी जो पॉन है वो बाहर निक करने हैं आपकी starting area से आपको सीधा आपका पॉन बहार लेना है और कोई भी प्लेयर जो आपको लगता है कि आपके घर से नजदीक हो उसके पॉन को हटा देना है उसका पॉन सीधा चला जाएगा वापर से start area में और आपका जो पॉन हो बाहरा जाएगा तो इस तरीके साप प्लेयर को sorry बोलते हैं आप अपना पॉन बाहर लेके आ सकते हो नेक्स कंडिशन यह ना गाई situation है sorry में अगर आपके सभी जो पॉन है वह बाहर है आपके start area में अगर कोई भी आपका पॉन अंदर नहीं है तो उस वक्त क्या करना है sorry आने के बाद आप 4 step आगे forward कर सकते हो for example 1,2,3,4 तो इस तरह से 4 step आपके जा सकते हो तो आपके बास में 2 option रहेगा गाई एक्स काड़ कौन सा है number 3 number 3 आपको forward करना है तो suppose अगर yellow वाले का turn है तो अगर इसको आता है 1,2,3 तो यहां पर आप यह आगे exactly triangle पे तो यहां से वो slide करके पहुँच जाएगा आगे अगर blue player को अगर 3 आता है 1,2,3 तो यहां पर आगे slide नहीं कर सकता है because यहां पर blue player का यहां पर line में blue color नहीं है तो इसलिए उस विचार को यहीं खड़ा होना पड़ेगा वो आगे slide नहीं कर सकता है next card is 4 यह बहुत interesting card है जिसमें लिखा है backward backward मतलब आपको जो आपका pawn है वो चार इसने पीछे लेना पड़ेगा suppose आपको यह pawn है तो आपको चार पीछे लेना पड़ेगा one two three four वो पीछे आ चुका है और पीछे आने का एक फाइदा क्या है कि सीदा वहां से वह अपने safety zone से अपने home में पहुंच सकते तो कभी-कभी यह बहुती फाइदे वाला card होता है आप नेक्स करें नमबर five नमबर five आपको normal five आपको forward करना है for example one two three four five चीक है आप डिरेक्ल यहां से आपको आपने safety zone में पहुंच चुके हो अभी safety zone में पहुंचने का मतला है अभी कोई भी आपको दूसरा प्लेयर काट नहीं सकता है आप वहां पे safe हो उसके बाद next यहां पे number आते है number seven जो बहुत इंट्रेस्टिंग number है जिसको seven को आप दो हिस्सों में divide कर सकते हो मतलब seven को आप दो गोटी की जरी चला सकते हो for example यहां पे एक pawn है यहां पे घर पे पहुंचने वाला है तो one two three इसको one two three कर देने और बाकी का जो आगे का number है त और five six seven आप इसको move कर सकते हो तो आप seven को आप अपनी जो प्लेयर की जो पॉन उसमें दो हिस्सों में बाट सकते हो चीक है next यहां पे eight number जो simple आपको eight number move करना है इसमें कोई interesting होली बात नहीं है number eight eight oh exactly eight पे इस पे यह पॉन कट चुका है same number exactly number है तो यह चलागे यल्लवाल 10 में यह है कि आप इसको आगे forward कर सकते हो आगे 10 पे अगर आपको 10 नमबर पर आगे forward नहीं करने कोई situation में तो आप इसको backward one कर सकते हो या तो आप एक पिछी चले जाओ या फिर तो गेम की सबसे आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको एक move पीछी जाना है या 10 आगी जाना है तो next card आता है 11 गाइस बहुत ही game changer card बोल सकते आप इसको और seriously जिसे भी 11 आते हैं तो बहुत जादा गुसा आता है इसमें क्या करना होता है आप अपना जो play save opponent से exchange कर सकते हो चीक है या फिर आपको exchange करने के लिए नहीं है तो आप simple 11 आगे forward कर सकते हो लेकिन exchange वाला में आपक आपको इदर रख देना है और आपको अपना pawn यहां पर रख सकते हो इसे फाइदा क्या होगा कि जो blue आने का जो safety zone है वो यहां से नज्दिक हो चुका है वो अपने घर में जल्दी पहुंच जाएगा और जो yellow वाला जो यहां से जल्दी से पहुंचने वाला तो उसको आप आप इसको number 11 number आगे forward करना है और एकदम लास्ट नबर आता है number 12 जिसमें कोई कुद्धो option यह simple 12 आपको 12 आगे move करना होता है तो इसमें भी आपको एक scene बताना चाहूंगी scene मतलब एक scenario बोल सकते हो या situation बोल सकते हो अभी आपके सब गोटी यहां पहुंच चुकी है home में और आपको आया number 12 तो 123456789 आपको अंदर जाने के लिए nine number चाहिए या nine से कम आप दो तीन बर करके जा सकते है आपको 12 नमर आया है तो आपको यह गोटी यहीं रखनी पड़ेंगी 12 आपको काड़ हो चोचेगा आपको next time के लिए वेट करना होगा अगर कोई भी काड़ में आपको चलने के लिए आपका पॉन्ड आप मूफ नहीं कर सकते हो तो आपको जो टाने आपका हुहां पहुंच जाएगी है और बहुत ही सच्छ में बहुत ज़्यादा मज़ा आता ह थोड़ा सा आप बहुत सकते हैं जिसना से मैंने बता है कि लुडू की जैसे लेकिन सीरसली थोड़ा सा लुडू से हटके हमें इसमें जाता मसा आया यह जो बड़े हैं घर के छोटे बच्चे वो खेलते हैं कुछ दो तीन चीजेंस में इंट्रस्टिंग है जैसे कि 11 नमबर यह जाता है पूरी तरह से इस तरह से आच चुका है यह खतम हो चुका है ठीकि लास्ट्ट फ्लैर मिल ले लिए यहां पर कार्ड नहीं है तो आपको डिस्कार्ड पाइल को फिर से लेना है आप उसको अच्छी तसे शफल करके फिर से दुनियू डेक बला सकते हो और इसको तो काफी अच्छा लगा मुझे गेम आपको पसंद आया हो तो प्लीज प्लीज कमेंट जरूर करना कि आपको गेम कैसा लगा वीडियो अच्छा लगता तो मेक्षर उसे लाइक जरूर करना और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरूर करना इसे करके और अच्छे वीडियो देखने के लिए गेम के रिगार्डिक अगर कुछ भी क्वेश्यों है कुछ भी क्वेडिज है या आप अपने ओपियन भी मुझे शेयर करना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हो या इंस्टा पे डारेक मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं यह मेरा इंस्टा इडी है वह पर हमारे जो अपडेट से गेम्स के रिलेटिड वह डेली होते रहते हैं तो थैंक्स फॉर वाचिंग